हेलो एवरीबॉडी, सभी साथियों को राम राम, नमस्ते, हाय हेलो, कैसे हैं आप सभी। दोस्तों HSSC की एक पुरानी भर्ती इसी सप्ताह कंप्लीट होने जा रही है। बहुत पुरानी भर्ती है और यदि आप जाना चाहते हैं इस भर्ती के बारे में डिटेल से कि क्या समस्या हुई थी और अब क्या कुछ होने वाला है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका साथी राजेश, स्वागत करता हूं इस वीडियो में और आपके अपने YouTube channel Knowledge Tv desi taau पर। कैसे हैं आप सभी दोस्तों? इस चैनल पर हर रोज़ आपके लिए एक या दो वीडियो जॉब या जॉब से जुड़ी जानकारी पर मैं लेके आता रहता हूं, जो आपके लिए कहीं ना कहीं हेल्पफुल ज़रूर होती है। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो या इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपके मिस ना हो। तो दोस्तों देख लेते हैं कौन सी भर्ती है जो अब पाँच साल बाद सिरे चढ़ने वाली है, इसी वीक में कंप्लीट होने के चांसेज हैं। दोस्तों यदि आप HSSC के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो HSSC क्वेश्चन को रिपीट ज़रूर करता है। पीछे जो एग्ज़ाम में प्रश्न पूछे गए हैं उनमें से कुछ ना कुछ प्रश्न आने के चांसेस ज़रूर हैं। तो HSSC के 40 mock test KTDT online education app पर उपलब्ध है, जो कि प्रीवियस ईयर के पेपर पर बेस्ड है। ऐप को डाउनलोड करने का लिंक वीडियो का डिस्क्रिप्शन दिया गया है, जाइए और चेकआउट कर लीजिए। प्रैक्टिस आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और इससे आपके एग्ज़ाम क्रैक होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, तो चेकआउट ज़रूर कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो दोस्तों देख देख लेते हैं अब कौन सी भर्ती है जो इसी सप्ताह कंप्लीट होने वाली है। तो दोस्तों ये जो भर्ती है पाँच साल पुरानी है। पद इसमें station supervisor है। इसमें क्या था, क्वालिफिकेशन में कुछ दिक्कत आ रही थी और अब कोर्ट केस का फैसला आ गया है और कोर्ट ने बोल दिया है कि इसकी योग्यता वही रहेगी जो एडवर्टाइजमेंट के समय बताई गई थी। और अब HSSC इसके अंतिम परिणाम को तैयार करने में जुट गया है और यहाँ पे बताया गया है कि एक सप्ताह के अंदर अंदर इस भर्ती का जो रिजल्ट है वो घोषित कर दिया जाएगा। 2016 में इसकी लिखित परीक्षा हुई थी, 2018 में इसका जो इंटरव्यू हुआ था वो हुआ था। अब बच्चे इंतज़ार कर रहे थे फाइनल रिजल्ट का, लेकिन कोर्ट केस की वजह से इस पर बहुत लंबे समय से इंतज़ार हो रहा था। अब कोर्ट ने फैसला दे दिया है कि इस भर्ती को जो एडवर्टाइजमेंट के जो समय रूल था उसी रूल के अनुसार कंप्लीट किया जाएगा। तो दोस्तों बहुत अच्छी बात है, यहाँ पे आप ये पढ़ भी सकते हैं। चेयरमैन से मिले अभ्यर्थी, जल्द परिणाम घोषित करने का भरोसा। HSSC के चेयरमैन बीबी भारती से चयनित अभ्यर्थियों ने उच्च न्यायालय का फैसला आने के बाद मुलाकात की है। उन्होंने अभ्यर्थियों को आश्वस्त किया कि जल्दी परिणाम घोषित कर दिया जाएगा। सीएम मनोहर लाल पहले ही निर्देश दे चुके हैं कि जिन भर्तियों में न्यायालय विवाद खत्म हो गए हैं उनका परिणाम बिना देरी जारी कर दिया जाए। तो दोस्तों बहुत जल्द आपका रिजल्ट घोषित किया जाएगा। और यहाँ पे आप ये देख सकते हैं, आयोग की तरफ से इस सप्ताह भी परिणाम घोषित होने के संकेत मिले हैं।
हाँ जी, तो दोस्तों ये बहुत अच्छी न्यूज़ है कि रूल के हिसाब से भर्ती हो रही है, ना कि सरकार ने जो रूल बनाया उसके हिसाब से। जो एडवर्टाइजमेंट जारी की गई थी उसमें जो रूल था उसके अनुसार ही कोर्ट ने आदेश दिए हैं कि उसके अनुसार ही भर्ती होगी और HSSC भी इस पर अपना जो अंतिम परिणाम है एक सप्ताह के अंदर देने की बात यहाँ पे कह रहा। हो सकता है भाई सप्ताह की जगह पंद्रह दिन लग जाए, लेकिन अब युवाओं का इंतजार बहुत जल्द खत्म होने खत्म होने वाला है। ये एक अपडेट थी दोस्तों। दूसरा, HSSC अब दोबारा से एक्टिव मोड में आ चुका है। बचे हुए एग्जाम भी होंगे, बचे हुए पेंडिंग रिजल्ट भी जारी किए जाएंगे। तो आप यदि एग्जाम की तैयारी करें तो एग्जाम की तैयारी जी जान से कर लीजिए, ये मौका आपके पास अब। दोस्तों यदि आप अपनी तैयारी करना चाहते हैं तो KTDT online education app को डाउनलोड कर सकते हैं। ऐप को डाउनलोड करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और आपके लिए प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जो बच्चे टॉप रहते हैं उनका कहना कि उन्होंने ज़्यादा से ज़्यादा ऑनलाइन टेस्ट दिए हैं, प्रैक्टिस करे हैं, मॉक टेस्ट दिए हैं, तभी आज वे टॉप में हैं। ठीक है, तो आप चेकआउट कर लीजिए, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन दे दिया है। धन्यवाद।